पुलिस और जामिया को लेकर पुलिस और जामिया कोडिनेशन कमिटी के बीच वीडियो वार्ड जारी कोडिनेशन कमिटी के वीडियो के बाद तिल्ली पुलिस ने जारी के दो और वीडियो कुल शे वीडियो सामने आए वीडियो में दिख रहा है जामिया उनिवर्सिटी कैंपस का गेट पुलिस वालों को पत्थर मारते नजर आ रहे हैं 15 से 20 दकाब पोष्च जारे उनिवर्सिटी की लाइबरडी में चेहरे ड़के नजर आएं कई लोग क्राइम ब्रांच का दावा 15 दिसमबर को जामिया मिल्युस्टी कैंपस में मौझूद थे पत्थरबाज क्राइम ब्रांच का दावा एसाइटी जान से साफ हो जाएगी जामिया मिल्या में 15 दिसम्बर की तस्वीर जामिया मिल्या यूनिवर्सिटी के चात्र शायन मुझीब की याचिका पर दिल्ली हाई कोट ने केंद्र और केज जिवाल सरकार से मांगा जवाब जामिया के चात्र का आरोप 15 दिसम्बर को पोलिस ने लाइब्रेडी में घुसकर निर्दोष चात्रों को बीटा था मुझीब नवांगा दो करोड का मुआगजा जामिया के वीडियो को लेकर सुलगी सियासत असदुदीन वैसी का आरोप केंद्र सरकार और दिल्ली पोलिस ने जूट बोला कि पोलिस जामिया उनिवरसिटी में दाखिल नहीं हुई जामिया कॉडिनेशन कमिटी के वीडियो पर बोले कपिल सिबल सामने आया पूरा सच लाइब्रवी में नहीं गुसने की दलील देने वाली पोलिस बेरायमी से छात्रों को पिट्टी दिखी जामिया में वीडियो को लेकर बीजेपी का परटबार कहा पूलिस ने कुछ भी गलत नहीं किया जामिया के पथर बाजों पर बीजेपी ने कसा तंज जीवियल नरसिमा राओ का सवाल कंप्यूर युग में आखिर पथरों से कौन सी पढ़ाई तक जा रहते जामिया के छात्र शरजील इमाम से जुरे केस की आज दिली के पटेला हाउस कॉर्ट में सुनवाई इस बीच अलिगर कॉर्ट ने जारी की प्रोडक्शन वारंट लेकिन तिहार जेल पहुंची अलिगर पुलस शरजील पर कस्ता जा रहा है केस का शिकंजा अब जामिया हिंसा मामले में जेनियों के चात्र शरजील इमामती गिरफतारी जामिया हिंसा मामी में सबूत मिलने पर शरजील पर कसाश शकंजा, तिली को डिस्टरब करने के विवादत पांफ्लिक मिलने पर हुआ गिरफटार इससे पहले M.U. में असम को भारत से काटने वाला विवादत ब्यान देने पर जानाबाद से गिरफटार हुआ था शरजील राजद्रो का दर्जुआ है केस शाहीन बाग्स से पिदर्शन कारीयों को हताने का प्लान तेज विदेशी गुसपैजियों को लेकर सटकार कुषे सेना का साथ मुक्त पतर सामना में लिखा गुसपैजियों को देश से बाहर निकालने में पूरा देश एकमत मध्धहस्ता का शाहिन बाख के वरशनकारियों ने किया स्वागत साथि कहा सी ये वापस नहीं उने तक जारि रहेगा धर्ना शाहिन बाख के वरशनकारियों पर पश्चिन मंगाल बीजे पी अध्यक दिलीग गोश करवाद आईसाई के बहावलपूर के ठीकाने में चिपा है मसूद मरकज उस्मान अली में कडी सुरक्षा के बीच पना। पारिस में हो रही पाइनाचिल आक्शिन टास्क पोर्स की बैटर पाकिस्तान पर ब्लैकलिस्ट होने का मंडरा राय खत्रा। पाकिस्तान को ब्लैकलिस्ट से बचने के लिए 49 में से बाहरा देशों के मत अपने पक्ष में करने होंगे। पाकिस्तान में हिंदू लड़कियों को जबरन मुस्लिम बनाने को लेकर लंडन की सड़कों पर विरोध, हाई कमिशन के बाहर जोड़दार प्रदर्शन। आर्डिकल 370 पर सरकार का विरोध करने वाले ब्रिटिश MP को एरपोर्ट से लोटाया दिल्ली एरपोर्ट से दुबाई भीजा। कश्मीर में सोशल मीडिया के जरिये बाहौल खराब करने की साज़िश, श्रुनगर पुलिस ने दर्ज किया केस कई यूजर्स निशाने पर। कश्मीर में हालाद पर असदुदी 29 का आरोप कहा अत्याचार का नया रिकॉर्ड बना रही है सरकार। पाकिस्तान में फिर तोड़ा सीजफायर, पुंच सेक्टर में गोला बाई। फरारातन की एहसान उल्दा पर, मनाला पर गोली चलाने के साथी पेशावर में आदमी स्कूल में मासूमों के कटलियाम का भी है आरोप। गुज़ाट में नमस्तिर टरंप समारो का आयोजन, टरंप की दोरे से पहले एमदाबाद पहुंचा मेर की दल, 200 से जादा मेर की सुरक्षा कर्मी होंगे तैना, एमदाबाद पहुंची टरंप की कार, लगेज भी लाया गया। सीएम विज़े रुपाइनी के मताबिक एमदाबाद में एक लाग से जादा लोग करेंगे टरंप का अबिवादन, चौबिस फरवरी को दो दुवसी अभाद से दोरे पर आएंगे अमेर की राश्पती, डर्नल्ड टरंप पीम मोदी के साथ एमदाबाद रोड से सावर मत की राश्पती का स्वाधत, आगरा में टरंप के दोरे के मद्दे रुपाद दस हजार पुलस कर्मियों की तेनाथी, इनमेर 65 असिस्टन कमिशनर, 200 इंस्पेक्टर, 800 सब इंस्पेक्टर तेनाथ, 25 स्वरवरी को दिल्ली में उद्योग पतियों से मुलाकात करेंगे टरंप आतंकी मसूद अज़र पर जूट बोलने वाला पाकिस्तान फिर बेनकाब, मलाला को गोली मारने वाले तालिबानी आतंकी एस्थान नुल्ला, एस्थान के कैद से फरार होने की पुष्टी मुक्यमंत्री बनने के बाद एक्शन में केच जिवाल ट्वीट करने का दिल्ली में जल्द दूर होगी बसों की कमी की समस्या नव्जों सिंग सिदू पंजाब में विक्रम अजीठिया के साथ साजा किया मंच राचनितिक गलियारे में तेज हुई अटकरे बाजी अकारी दल टकसाली के नेताओं से भी हुई मुलाकाद वज्जाब सरकार में बगावती स्तुर जारी पूर्व होकी प्लेयर और कॉंग्रिस विधायक परगट सिंग ने अपनी सरकार के कामकाज पर उठाए सवा सिद्धू के बीजेपी याम आदमी पार्टी से भी जुड़ने की चर्चाएं दिल्ली चुनाव में दोनों दलों से सिद्धू ने बढ़ती थी दूरी महराश्ट्र के मंत्री जिदेंद्रावार का दावा उदव छाक्रे नहीं लागू होने देंगे एंपिया जेडियू से बदकास्त प्रशान किशोर राजनितिक मोर्चे पर आज कर सकते हैं बड़ा एलान बिहार में चुनाव से पहले राजनीती में पुनरवापसी का प्लान युवाओं को लेकर पीके ने बनाई अपनी राजनितिक योजना कुछ देर में पटना में प्रेस कॉन्फरेंस में करेंगे खुलास सूत्रों के मुदाविक प्रशान किशोर अब राजनितिक स्तार्थी नहीं योद्धा की भूमिका निभाएंगे पहले बीजेपी, समाजवादी पार्टी, जेडियू और आमाद्वी पार्टी के लिए कर चुके हैं काम बजट के खिलाब वामदलू का मंडी हाउस से संसत्त तक विरोध मार्च प्रकाश करात करेंगे अगवाद बांगला फिल्मों के प्रसेद आक्टर और टीमसी के पूर्व सांसर तापस पाल का निधन ममता निदीश रंधान चली स्वाती मालिवाल ने भोहन भागवद पलगाया महिला विलोधी होने का आरोप भागवद के बयान का दिया हवाला बोली महिलाओं के पढ़ने से क्या हो सकती है समस्या यूपी में आज से बोट की परीक्षा शुरू लक्नों में परीक्षा सेंटर पहुँचकर डिप्टी सीएम दिनेश शर्मा ने लिया तैयारी का जायजा भुज के हॉस्टल में लड़कियों को कपड़े उतारने पर मजबूर करने के आरोप में सक्त कारवाई प्रिंसिपल समेट चार की रफ्तार शीन में करोना वाइरिस से मरने वालों की संख्या ठारा सो के पार जपानी क्रूज में एक और भारते नावरिक का टेस्ट पॉसेटर सचन्द नुलकर को विला लॉरिंस 20 स्पोर्टिंग मॉमिंट का पुरसकार बोलन में आयोजित है समारों तिंदुलकर ने अपने इंस्टाग्राम पर दी जानकारी विहार के लखी सराय में कनहया कुमार पर चंदन गोडे नाम के क्षक्स ने उच्छाली चपल समर्थ को ने जम कर पीथा पुलिस कनहिया पर चपल उचालने वाले को मुश्किल से बचा पाई चंदन कुमार गोरे ने कहा कि गोरे समाज को बदनाम करने का आरोप है कनहिया पर गया में C.A. के समर्थन में नोखा प्रदर्शन हवन कर विरोध करने वालों के लिए मागी गई सद्बुथी असम के तीता बोर में C.A. के विरोधी और B.J.P. की प्रदर्शन कारियों के भीच हुई जड़ा उज्जैन में संतोरे महाकाल एक्स्प्रेस में महाकाल की सीट रिजर्व करने पर जताई कुशी 12 जोतर लिंगो की भी सीटा रक्षित करने की माग LPG सिलेंडर की बढ़ी हुई कीमत को लेकर समाजवादी पार्टी का अदोरन बेलगा महंगाई पर विरोध जताया बेयार के बोतिहारी में मेट्रिक परीक्षा के दौरान चातलों के परिवार वालों का हंगामा पुलिस ने चलाई लाठिया पुंच पे पाकिस्तानी फौज के मोटार को सेना ने किया नश्ट रहाईशी इलाके से हुई थी बरामत की हरीद्वार में धरने पर बैठे कॉंग्रिस कारेकरताओं को पुलिस ने जवरन हटाया बिना इजासत प्रदर्शन पर कारवाई पुमई के जी एस्ती भवन में भीशनाग दमकलकर्मियों ने कड़ी मशक्कत के बाद आग पर पाया कागूँ गॉलियर में जलकर खाक हुआ भागवर कथार के लिए बना पंडाल शौट सर्कित की वजह से रगी से हुआ हाथसा शाजापूर में एस्यूवी कार ने आटो कुमारी जोरदा टककर चार लोगों की दर्थनाक मौत कारणपूर देहात में दलित यूवक पर हमले के खिलाफ लोगों का प्रदर्शन आरोपियों की गिरफतारी की मार नौईडा पुलिस पर गंबीर आरोप उगाही से परिशान युवक ने तेजाप पीकर की खुदकुशी पुलिस के खिलाफ प्रदर्शन दिल्ली के नस्दीक नौईडा में सफाई कर्मचारी की सडख हाथसे में मौत के बाद विरोध प्रदर्शन नाराज लोगों ने रोका रास्ता संबल में शादी समारों में जेरिली शराब पीने से दोकी मौत पुलिस पर शासन में हड़का बुलन शेहर में ग्राम प्रदान की हत्या के विरोध में सडख जाम नामजाद आरोपियों की गिरफतारी ना होने पर बवार दिली एएपोर्ट पर पकरी गई बैलेस लाख की करेंसी इतर की शीशियों में छुपा कर ले जाने की कोशिश पंजाब की लुध्याना में फाइनान्स का अपनी में 30 किलो सोने की लूट सीसी टीवी में केद भी लिटेरे इस साथ में बरातियों से भरी एको कार और ट्रक में भिरत हाथ से में 6 की गई जान अगले बहीने न्यूजलेट में भारत के दौरे के बाद जॉइन करेंगे दो नए सेलेक्टर आर्पी सिंग और सुलक्षर नायक CAC में होंगे शामिल अगले साल भारत में होगा होकी का जूनियर में बेंस वर्ल कप इंटरनाशन होकी फेडरेशन ने किया एलान आज से नई दिली में हो रही है एशन रेसलिंग चैंपिंशिप की शुरवाद करोना वाइरिस की वज़ा से हिस्सा नहीं लेगी चीन की टीम इंकम टैक्स पर मिलने वाली छूट को खत्म करने की अभी सरकार ने नहीं तै की है समय सी मावित मंत्री ने दी जानकार मारुती सुजूकी ने लाँच किया एगनिस का बीए सिक्स मॉडल चार लाक्रासी हजार रुपे है कार की शुरुआती की मत जलता सकता है SBI कार्ट का आईपियो से भी ने दी आईपियो पकलाने की मंजूरी अक्तूबर दिसंबर तिमाही में OEO का हुआ 2390 करोड का नुकसान अंतराश्री अविस्तार की वजह से हुआ खाटा वोड़ाफोन आईडिया ने चुकाए AGR की बकाया रकम के 2500 करोड वोड़ाफोन आईडिया पर AGR के 53,000 करोड है बकाया डेयर्टल ने AGR की बकाया की तौर पर चुकाए 10,000 करोड रुपे सेल्फ असेस्मेंट पुरा होने के बाद बची हुई रकम चुकाएगी कमपनी करोड रुपे का बुकतार दो करोड रुपे से जादा का कारोबार करने वारे करदाताओं में से 92 फीसिदी ने दाखिल किया सालना GST डिटर 2017-18 का आकड़ा सरकारी तेल मारक्टिंग कपनी भारत पेट्रोलियम की बिक्री का रास्ता साथ इंटर मिनिस्ट्रियल ग्रुप ने दी बिक्री पत्र को मन्सूर जल्दी दूसरे शेहरों या राज़े में रहने वालों के लिए वहीं से वोट डालना होगा मुनके नई तक्वीक पर चल रहा है काम हारत के सबसे बड़ी वहीकल एक्सपो 2020 में उकाया पावर ने पेश की ईवी चार्जर्ज और बाटरीज की नई रेंज आया ए ने किया एक्सपो का आयोचन दिली एंसियार में शुरूवी स्कूल फीस के लिए लोन के शुरुआत विवेक ओब्रोई की कामपी फाइनांस पियर्ड ने किया सान्पोर्ट ग्रुप से करा HDFC बैंक के MD आदिति पुरी ने बैंक में अपने कुल एसेदारी का 20-20 हिस्ता बेचा जुटा 156 करो सेकंड हैंड कार के बाजार मुतरने को तयार है पॉर्शे हरफ में जल्द आ सकता है पॉर्शे अप्रूव्ट किदारनाथ धाम को जोडने वाली गौरी कुन किदारनाथ मार्क पर अभी जमी है पांच फीट बर्फ तीन महीने से बिजली गुल 202 अंकों की गिरावर के साथ 41,055 अंकों पर बंद हुआ सेंसेक्स निफ्टी सरसट पॉइंट्स गिर कर 12,045 अंक पर बंद 233 रुपे की गिरावर के साथ 41,798 रुपे प्रती 10 ग्राम हुआ सोने का भाव चांदी में 157 रुपे की गिरावर पूरी से घटाया देश की विकास दर का अनुमान मौजूदा साल में 5,4 पीज़ी और अगले साल 5,8 पीज़ी की ग्रीजी ग्रोथ का अनुमान देश की विकास दर में और कमी की आश्रंका करोना वाइरेस से होने वारे नुकसान के संकेत मिलने शुरू और इस वीडियो के पसंद आने पर लाइक, शेर और सब्सक्राइब करना ना भूले